गुड इवनिंग स्टूडेंस यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में यूजिसी नेट एक्जाम के बारे में जानकर प्राप्त करेंगे तो देखेगा स्टूडेंस यूजिसी नेट परीक्षा क्या है इसकी क् में यूजिस नेट के बारे में थोड़ा बता हम है उझेक्जाम कब लगेगी और जो आपका उझेक्जाम एक्ज्ऴ है इसका इसकी तयारी हम लोग कैसे करें इसका स्रेबस होता है तो इन सभी बातों के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताऊंगी तो आप वीडियो को धान से सुनिएगा देखेगा आपको UGC NET के जो परिक्षा है इसके बारे में संपुन जानकरी मिलेगी ठीक है तो देखेगा सबसे इंपोर्टेंट जो बात है वो ही है कि बही जो दिसंबर 2020 में COVID-19 क वज़े से जो UGC NET exam है इसको इस्तगित कर दिया गया था जो अब मई 2021 में होगा ठीक है ओनलाइन आवेदन की जो अन्तिम तिथियवाय दो मार्च 2021 है ठीक है तो देखेगा आप मेंसे जो बहुत से लोग ऐसे हैं जिन में confusion होगा कि NET और जारफ में क्या अंतर है ठीक है तो दोनों के लिए एक ही फोर्म बढ़ना होता है और एक ही एकजाम देना होता है फोर्म में दो अप्शन होते है NET, NET and जारफ बहुत ठीक है अब देखेगा NET के लिए तो क सामाने स्रेणी के उमीद्वार के लिए अधिक्तम उमर 30 वर्ष होती है सामाने स्रेणी की महिला उमीद्वार और बाकी जो आरक्षित स्रेणिया है उनके लिए 5 वर्ष की छूटे रहती है ठीक है जारफ के लिए तो वो लोग मतलब जो सामाने स्रेणी की महिला है या फिर जो आरक्षित स्रेणिया है वो उनको पांच वर्ष की छूट होती है अर्थात वो 35 वर्ष तक दे सकते हैं यह दिए आपके उमर ज्यारफ के क्राइटेरिया में आती है तो आपको नेट एंड ज्यारफ बोट का ओप्संटिक करना चाहिए ठीक है अब देखेगा इसका फाइ प्रम पर्षेंट रहता है तो यह दिए आपने दोनों ओप्संट चुने हैं तो आप ज्यारफ के लिए भी क्राइट कर लेते हैं पर अगर आपने शिर्फ नेट पर टिक किया है तो आप ज्यारफ के कटोफ से ज्यादा लाकर भी शिर्फ नेट क्लियर ही कर पाएंगे तो इस बात का आपको ज्ञान रखना है कि मालो की आप जो आपकी एज क्रेटेरिय है उसके अंदर अंदर आता है तो आपको क्या करना है दोनों ओप्संट को क्लिक करना है नेट ज्यारफ बोथ ठीक है ताकि आपके अच्छे परसेंटेज बनते हैं तो नेट तो हो गई होगा इसके साथ आपका ज्यारफ भी हो जाएगा ठीक है अब देखेगा वे बिन्दू जिन पर हम अध्यन करेंगे वो कौन-कौन से है युजिसे नेट परिक्षय क्या है युजिसे नेट का फुल फोम क्या है आयूशिमा युजिसे नेट परिक्षय हितू शैक्ष्न क्यों की है UGC net परिक्षा का अयोजण कैसे होता है UGC net exam syllabus UGC net exam pattern विसेशय समंद्द जान करी है paper की भासा है UGC net marking scheme ठीक है इन सब बातों के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे तो देखेगा सबसे पहले मां आपको बताऊंगे UGC NET परिक्षा क्या है तो देखिएगा सबसे पहले यह बात यह है कि जो नेट है इसका फुल फॉर्म क्या है तो UGC NET का फुल फॉर्म है नेशनल एलिजिबलिटी टेस्ट ठीके अर्थाथ इसका हिंदी में है राष्ट्रिय पातरता परिक्षा ठीके और फिर एक इसमें आपको नाम मिलेगा सोरी मैंने आपको NET का फुल फॉर्म बताया अभी मैं आपको बताऊंगी UGC UGC का फुल फॉर्म क्या है तो UGC का फुल फॉर्म है Union Grant Commission अर्थाथ विश्व विद्दाले अनुदान आयोग ठीके ना तो UGC का फुल फॉर्म मैंने आपको यहां पर बताया NET का फुल फॉर्म मैंने आपको यहां पर बताया अब देखेगा नेट क्या है तो किसी भी सरकारी या प्राइवेट कोलेज में प्रोफेसर की नोकरी करने के लिए NET एक online परिक्षा है इस परिक्षा में पास होने के बाद आप किसी भी विश्य विद्धान में सिख सके तोर पर पढ़ा सकते हो ठीक है ना चाहिए वो आपका government college हो या फिर सरकारी को ले जो आप पढ़ा सकते हो यह है जो परीक्षा है यह जो यूजिसी नेट परीक्षा है यह कंप्यूटर रादारीत ओनलाइन परीक्षा है इस परीक्षा का आयोजन वर्स में दो बार किया जाता है यह एक रास्टेस्तर की परीक्षा है यह परीक्षा पो सहयं के अनुसार भी इसकी तयारी कर सकते हैं कि तो यह था आप , बैbenकर युजी सी नेट के लिए आयूशिमा क्या चाहिए तो देखेगा जूनियर रिसर्स फेलोसिफ के लिए आयूशिमा तीस वर्स अर्था ज्यारफ के लिए और साहिक प्रोफेसर के लिए आयूशिमा निर्दारित नहीं है ठीक है ना तो जो ज्यारफ करने वाले बंदे हैं उनके लिए त जो सामानिवर के लोग मैंने पहले भी आपको बता हैं उनके लिए 30 वर्स होगी और जो मतलब प्रोफेसर के लिए साहएक प्रोफेसर के लिए जो अपलाई करेंगे उनके लिए जो आयू सीमा वो कोई निर्धारीत नहीं है ठीक है यह आपके आयू सीमा हो गई अब आता यूजी सी नेट परिक्षय है तू सैक्षनिंग योग्यता तो मरत जो में है उसमें कम से कम 55% अंख होना जरूरी है सरकारी नियम मनुसार जो आरक्षित वर्ख है उनके भेटियों को 5% दीगे है ठीक है आप अब देख़े गाता है यूजी सी नेट परिक्षयां वर्ष में दो बार nude किया जाता है जिसके अधिसूजना मार्च और सितंबर में की जाती है ठीक है और जो प्रिक्षा का आयोजन है वह जून और दिसंबर में किया जाता है ओके समझ गया अब युजिसे नेट परिक्षा का रिचक है वर्स में दो बर के जाता है और पहले इसकी जो व्यक्यबति है अठार जिसकी जो शूसना दी जाती है भेट्थियोंको वह मार्च और सितंबर में दे जाती है फोम भरवाय जाते है और परिक्षा का आयोजन कप किया जाता है जून और दिसंबर में किया जाता है अब आता आपका यूजिस इनेट एक्जाम स्लेबस वो क्या है तो यह परीक्षा सब्वी बासों के विश्यों पर आयोजित की जाती है इसमें प्रियावारन कंप्यूटर विग्यान अधिक कई विश्य ऐसे हैं जिनमें ये परीक्षा की जाती है ठीके अब देखेगा यूजिस इनेट एक्जाम पैटन क्या होता है अब देखेगा जो यूजिसी की ओर से एन टी ए द्वारा अर्थात नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा ये एक्जाम है की जाती है इस परीक्षा का नोटिफिके है आधिकारिक जो website होगी उस पे मर्च और सितम्बर में जारी किया जाता है इस परीक्षय में दो पर्सन पत्र होते हैं तो ने VISTA उसमें बूह पर्षन पत्र होंगे जिसमें जो पत्र है आपिचेंग । य हिस में टीचिंग at and पर्थम पर्षन पत्र है इसमें 50 पर्षन होते हैं और पर्थेक जो पर्षन है वह है दो अंका निर्धारित किया गया है तो हम कह सकते हैं कि जो फेस्ट पेपर है वह आपका 100 अंका होगा और दूसरा जो पर्षन पत्र है उसमें 100 क्यूशन होंगे और उसका जो परते के क्यूशना वो भी दो अंका होगा तो ये जो सेकिंड पेपर है ये 200 अंका होगा ठीके और मतलब टोटल 300 मार्ग की एकजाम होगी और ये जो जितने भी क्यूशन होगे वो सारे के सारे वस्तुनेश्ट होगे और परिक्ष्या का जो समय होए तीन गंठे निर्दारित होता है समझ गए ना? UGC Net Exam, Slebus, UGC Net Exam, Pattern अब देखेगा विशेश्य से संबंदित जानकारी तो पर्थम पेपर में जनरल एप्टी टूर्स चे संबंदित पर्षने पूछे जाते हैं था दूसरे पेपर में परिक्षार्ति द्वारए यह मैंने आपको पहले बताया है और पेपर की भासा देखीःगा तो नेट का जो पेपर होता है दो बसे हो कौन-कौश सी यां दो भासा हैं हिंदी और अन्ग्रेजी में होता है परिक्षार्थी को भासा का वितकल्प फोर्म बढ़ते समय चुनना होता है ठीके? तो जिस भी लेंग्वेज में आप मरले फोर्म बढ़ते समय आपको उसमें उप्सन पूछा जाता है है कि आपको हिंदी चाहिए इंगली चाहिए जिसमें भी आपने फोर्म बढ़ा उसी में आपको फिर एक्जाम देना होता है अब आती है यूजीसीनेट मार्किंग स्कीम को तो युजी से नेट में जो मार्किंग स्कीम है वो क्या है यह क्या है कि टोटल 3090 अंक का पेपर हूता है पहले और दूसरे पेपर के सही स्वालों के लिए दो तो नंबर दिया जाते हैं यदि कोई भी जवाब गलत है तो उसके लिए कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है इसलिए आपको क्या करना है कि सारे के सारे क्यूसन करने हैं क्योंकि कोई भी मायनस मार्किंग नहीं होती है तो यह आपका हो गया UGC Net Marking आप देखिएगा इसमें क्या है कि जो महत्वपूर्ण तत्थें कई बार पूछ लेते हैं एक्जाम में भी यह जनरलोलेज की क्यूसन भी यहां पर बन रहे हैं तो भार सरकार द्वारा इस परिक्ष्या का आयोजन 1956 से प्रारंप किया गया इस परिक्ष्या का मुख्याले द दवारा किया जाता था लेकिन दिसंबर 2018 के बाद से इस परिक्ष्या का आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजन्सी एंटी अटि ए के लिए 500 रुपए और बाकी उम्मीद्वानों के लिए 250 रुपए है ठीक है तो देखेगा मैं अंत में आपको यह कहना चाहूंगी कि जो आप आपको लग रहा होगा कि यह जो यूजी सीनेट एक्जाम है इसकी तैयारी कैसे करें तो सबसे पहली बात तो यह है कि इसमें आपको मोग टेस्ट देने चाहिए ठीक है और पिछले वर्सों की जो पर्शन पत्र है उनका भी आपको अध्यन करना चाहिए ताकि आपको पता चले कि परीक्षया का प्रारूप क आएंगे तो फिर एक्जाम के टाइम में आपको पढ़ने में आसानी आएगे और हमारे हमारा जो यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज है इस पे हम आपको इतिहास विशेज समंदित जो तैयारी है वो करवाएंगे और नेट का स्लेबस हम लोगों ने टार्गेट किया तो यह दि आप लोगों को सही लगे तो आप हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज को सब्सक्राइब करें आपको इतिहास विशेज समंदित महत्रपूर्ण और से आपके मिलेंगे ठीक है